Hello friends, welcome you all on Board Exam Warriors. So friends, हाजिर हूँ मैं आपके सामने एक नई वीडियो लेकर जो है UP में बम्पर भर्तियों से रिलेटेड। यस फ्रेंड्स, योगी सरकार अब एक करोड़ जॉब देने वाली है, एक करोड़ जॉब्स। यस फ्रेंड्स, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, अब UP में बम्पर भर्तियां आने वाली हैं। सो, आगे बढ़ने से पहले this is my channel Board Exam Warriors. Do like, share and subscribe my channel for such useful and informative videos. Friends, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस मैं आप तक समय से लाने की पूरी पूरी कोशिश करती हूँ। तो चलिए बिना देर करते हुए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हम किस बेसिस पर कह रहे हैं कि योगी सरकार आपको एक करोड़ भर्तियां देने जा रही है। तो ये है न्यूज़पेपर की कटिंग और देखिए इसमें लिखा हुआ है एक करोड़ युवाओं को देंगे रोजगार योगी। जी हाँ फ्रेंड्स, पढ़ते हैं पूरा आर्टिकल। GLOBAL INVESTORS SUMMIT से ऐसा माहौल तैयार होगा, दूसरी जगहों के युवा UP आएंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, आपने अभी तक ये सुना होगा कि UP के युवा बाहर जाते हैं ताकि वो नौकरियां कर पाएँ, अच्छी नौकरियां कर पाएँ। बट इस बार योगी जी GLOBAL INVESTORS SUMMIT में कुछ ऐसा माहौल क्रिएट करने वाले हैं जिससे हमारे युवा बाहर नहीं जाएंगे, अपितु बाहर के युवा हमारे यहाँ नौकरी लेने आएंगे। तो चलिए पढ़ लेते हैं जल्दी से। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि देश की नंबर वन अर्थव्यवस्था बनने की ओर अग्रसर उत्तर प्रदेश के नौजवानों को अब नौकरी व स्वरोजगार के लिए दूसरे देश या प्रदेश जाने की आवश्यकता नहीं होगी। और ऐसा माहौल INVESTORS SUMMIT 2023 की चर्चा करते हुए सीएम योगी ने कहा है कि लखनऊ में 10 से 12 फरवरी तक होने वाले इस आयोजन के जरिए 10 लाख करोड़ रुपए के निवेश का लक्ष्य है, जिससे प्रदेश के एक करोड़ युवाओं को रोजगार मिलेगा। जी हाँ फ्रेंड्स, ठीक से पढ़ लीजिए कि एक करोड़ युवाओं को इसमें रोजगार मिलने वाला है। और जैसा कि मैंने आपको थंबनेल में दिखाया है कि ये सिर्फ रोजगार युवाओं को नहीं मिलेगा, बल्कि अदर भी जो थोड़े ज़्यादा एज के लोग आ जाते हैं उन लोगों को भी इसमें रोज़गार ज़रूर मिलेगा। क्योंकि आपको पता होगा कि जितने भी INVESTORS SUMMIT होती हैं उसमें इन्वेस्टर्स आते हैं, कंपनियां लगाती हैं, तो सिर्फ उसमें युवाओं की ही ज़रूरत नहीं होती है, अदर्स की भी ज़रूरत होती है। आगे देखिए हेडिंग क्या लिखी हुई है, ब्रिटेन को पछाड़ना बढ़ती प्रतिष्ठा का प्रमाण। जी हाँ फ्रेंड्स, महाराणा प्रताप शिक्षा परिषद के नब्बेवें संस्थापक सप्ताह समारोह के शुभारंभ कार्यक्रम को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री योगी जी ने कहा है कि 200 वर्षों तक देश पर शासन करने वाले ब्रिटेन को छोड़कर विश्व की पांचवी अर्थव्यवस्था बनना भारत को बढ़ती प्रतिष्ठा का प्रमाण देता है। और आपको पता होगा कि भारत 2023 में जी ट्वेंटी का भी नेतृत्व करने जा रहा है। तो ऐसे बहुत से अच्छे अच्छे काम हुए हैं और जो सरकार ने किए हैं इंटरनेशनल लेवल पर, तो आपको मानना ही पड़ेगा कि इंडिया का आज बहुत अच्छा रुतबा है। और होप कि जो योगी जी ने सोचा है कि INVESTORS SUMMIT से बहुत से इन्वेस्टर्स भारत UP में आएंगे स्पेशली, और जिसमें 10 लाख करोड़ रुपए के निवेश की इन्होंने लक्ष्य रखा है, जिससे 1 करोड़ युवाओं को रोजगार मिलेगा, ऐसा सरकार का कहना है। तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप सभी को समय पर चाहिए ही होती है और मैं आप तक ऐसी वीडियोस लाने की पूरी पूरी कोशिश भी करती हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको बाय प्रूफ दिखाया है कि आखिर ऐसा जो मैंने थंबनेल बनाया है उसमें क्या सार्थकता है, सत्य कितना है, झूठ कितना है। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको दिखा दिया है कि योगी जी ने INVESTORS SUMMIT जो 10 से 12 फरवरी को लखनऊ में होने जा रहा है, उसमें पूरा पूरा ये लक्ष्य रखा है कि 1 करोड़ युवाओं को रोजगार ज़रूर मिल सके। ओके, चलिए, this is, uh, thank you for watching Board Exam Warriors. Do like, share and subscribe my channel for such useful and informative videos. Thank you so much.